श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि Ahoi Ashtami आने वाली है। इस बार Ahoi Ashtami कब है? 24 अक्टूबर को है या 25 अक्टूबर को है? अहोई अष्टमी का व्रत क्यों रखा जाता है, किस लिए रखा जाता है और अहोई अष्टमी के दिन आप लोगों को व्रत कैसे रखना चाहिए, किन नियमों का पालन करना चाहिए और अहोई अष्टमी की पूजा विधि क्या है, ये सारी जानकारी हम आप लोगों को इस वीडियो में देने वाले हैं। इसलिए अगर आप लोग भी अहोई अष्टमी का व्रत रखती हैं या पहली बार रखने वाली हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत सी ज़रूरी जानकारियाँ अहोई अष्टमी के बारे में देखने के लिए मिल जाएंगी। दोस्तों, सबसे पहली चीज़, जो अहोई अष्टमी का व्रत होता है ये हर साल महिलाएं, माताएं, बहनें अपनी संतान की लंबी आयु के लिए, उनकी दीर्घायु के लिए और सुखी जीवन के लिए इस व्रत को धारण करती हैं। दोस्तों, ये अहोई अष्टमी का जो व्रत होता है ये भी कठिन व्रतों में से एक होता है और ये जो व्रत होता है दोस्तों ये कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को रखा जाता है। इस हिसाब से दोस्तों देखा जाए तो करवा चौथ के 4 दिन बाद और दिवाली के 8 दिन पहले ये जो व्रत है ये रखा जाता है। इस साल दोस्तों ये जो व्रत है ये 24 अक्टूबर 2024 के दिन रखा जाएगा। इस दिन महिलाएं दिन भर अन्न जल ग्रहण के बाद ही अपना उपवास जो है खोलती हैं, मतलब इस दिन पूरा उन्हें निराहार रहना पड़ता है, निर्जला व्रत रहना पड़ता है। उसी के बाद उनका जो है ये वाला जो व्रत होता है ये सफल होता है। इसी के साथ में दोस्तों अहोई अष्टमी का जो व्रत होता है इसमें स्याही माता और अहोई माता की पूजा की जाती है। शाम को दोस्तों तारों को देखकर और अर्घ्य देने के बाद ही इस व्रत का माता बहनें पारण करती हैं। तो चलो सबसे पहले हम लोग आपको इसकी तिथि बताते हैं कि इसकी सही तिथि क्या है, अहोई अष्टमी किस दिन पड़ रही है। देखिए, अहोई अष्टमी जो है वो कार्तिक माह की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को आरंभ होगी, जो कि 24 अक्टूबर 2024 को सुबह एक बजकर अट्ठारह मिनट पर शुरू होगी, जो कि चलने वाली है दोस्तों अगले दिन 25 अक्टूबर 2024 को सुबह एक बजकर अंठावन मिनट तक। इस हिसाब से दोस्तों उदय तिथि के अनुसार अगर देखा जाए तो 24 अक्टूबर 2024 के दिन ही, ही अहोई अष्टमी का जो व्रत है वो रखा जाएगा। ठीक है, इसलिए आप लोगों को भी अहोई अष्टमी का जो व्रत है वो 24 अक्टूबर के दिन ही रखना है। इसी के साथ में दोस्तों अहोई अष्टमी का आप एक और मतलब समझ लीजिए कि अहोई अष्टमी का जो व्रत होता है वो अनहोनी को होनी में बदलने वाला व्रत होता है। मतलब कि ये जो व्रत होता है ये विशेष रूप से माताएं बहनें अपनी संतानों के ऊपर आ रही समस्याओं को दूर करने के लिए रखती हैं। कई सारे लोग इस व्रत को जो है अपने संतान प्राप्ति के लिए रखते हैं। संतान प्राप्ति अगर आपको कोई भी दिक्कत परेशानी हो रही हो तो उस जगह पर भी अहोई अष्टमी का जो है माताएं बहनें यहाँ पर व्रत रखती हैं। देखिए, इस व्रत को रखने के लिए आप लोगों को दिन भर भूखे रहना पड़ता है, दिन भर जल नहीं पीना पड़ता है, क्योंकि इस व्रत को रखने से आपकी संतानों पर कभी कोई दुख और परेशानी नहीं आती है। और अगर संतान प्राप्ति के लिए अगर आप लोग ये व्रत कर रहे हैं तो आपको संतान की प्राप्ति भी जरूर होती है। इसी के साथ में दोस्तों ये जो व्रत होता है ये सूर्योदय से पहले शुरू हो जाता है और जब तारे निकलते हैं, है ना, जिस तरीके से करवा चौथ पर चांद निकलता है उसी तरीके से इस दिन इस व्रत में जब तारे निकलते हैं तो तारों को निकलने के बाद, तारों को अर्घ देने के बाद, उनके दर्शन करने के बाद ही इस व्रत का जो है पारण किया जाता है ना। इसी के साथ में दोस्तों इस दिन जो पूजा का शुभ मुहूर्त है सबसे पहले आप लोग वो जान लीजिए। देखिए, इस दिन जो पूजा का शुभ मुहूर्त है वो शाम पाँच बजकर पचास मिनट से लेकर शाम सात बजकर छह मिनट तक रहेगा। इस बीच में आप लोगों को अपनी जो अहोई अष्टमी की जो पूजा रहेगी उसको यहाँ पर करना है, है ना। इसी के साथ में दोस्तों तारों को जल देने के बाद ही आप लोगों को ये व्रत खोलना होता है। तो तारों को मतलब तारों के जो निकलने का समय है वो शाम छः बजकर छः मिनट का है ना। इसके बाद से आप लोगों को तारे दिखना शुरू हो जाएंगे। और आपके जो व्रत खोलने का समय है दोस्तों वो शाम छः बजकर छः मिनट से लेकर शाम सात बजकर पंद्रह मिनट तक, इस बीच में आप लोग अपना व्रत जो है वो खोल सकते हैं। इसी के साथ में दोस्तों अगर कोई माताएं बहनें ऐसी हैं जो कि अपने बच्चों की किसी मनोकामना के लिए कोई उपाय मतलब कोई व्रत करना चाहती हैं तो वो अहोई अष्टमी का व्रत ज़रूर करें, क्योंकि ये जो व्रत है दोस्तों संसान, संतान से जुड़ी हुई सारी मनोकामनाओं को पूर्ण करता है। दोस्तों अहोई अष्टमी के दिन चांदी की अहुई बनाकर जो है पूजा की जाती है, चांदू चांदी की अहुई माता बनाई जाती है। अहुई माता जो है एक तरीके से पार्वती माता का ही एक स्वरूप होती है, तो इस वजह से आप लोगों को जो है चांदी की अहुई माता बनाकर जो है उनकी इस दिन पूजा करनी चाहिए, है ना। और इसी के साथ में दोस्तों इस दिन कलश स्थापना भी होती है, माता का चित्र गेरू से बनाया जाता है। इसी के साथ में माता के चारों तरफ उनकी आठ संतानों को बैठाया जाता है, उनके आठ संतानों के स्वरूप बनाए जाते हैं। उसके बाद जो है फिर इसकी पूजन की जाती है, ठीक है। देखिए इस अहोई अष्टमी के व्रत को जो भी माताएं बहनें धारण करने वाली हैं अब उनको क्या करना है वो ध्यान से सुन लीजिए। जो जो ज़रूरी बातें थी वो हमने अभी आपको बताई। अब जो माताएं बहनें इस व्रत को पहली बार कर रही हैं, पहले भी कर चुकी हैं, तो वो भी इन बातों को ध्यान से सुनें। देखो अहोई अष्टमी का जो भी व्रत माताएं बहनें कर रही हैं उनको सबसे पहली चीज़ चौबीस अक्टूबर के दिन अहोई अष्टमी व्रत के दिन सुबह सुबह जल्दी उठ जाना है ना। सुबह सुबह जल्दी उठकर आप लोगों को सबसे पहले स्नान करना है। स्नान करने के लिए अगर आप किसी पवित्र नदी पर जा सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा अपने घर पर ही जिस जल से आप स्नान करने वाले हैं उसके अंदर गंगा जल, कोई सा भी जल जो है अच्छा सा शुद्ध वाला पवित्र नदी का जल डालकर आप लोग स्नान करें, वो ज़्यादा अच्छा माना जाएगा। इसके बाद में दोस्तों सुबह सुबह आप लोगों को चौकी लगाकर पाटा लगाकर अहुई माता की जो है इस दिन पूजा भी सुबह करनी होती है, जो कि साधारण ही पूजा होती है, इसमें ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना होता है। जिस तरीके से हर चीज़ को शुरुआत करने से पहले हम गणेश जी का नाम लेते हैं, गणेश जी की पूजन करते हैं, तो यहाँ पर भी हम पहले गणेश जी की स्थापना करके उनकी पूजन करेंगे, उसके बाद अहुई माता की पूजन करेंगे। इसी के साथ में दोस्तों कई सारे लोगों के यहाँ पर एक अलग सी यहाँ पर चीज़ होती है, वो ये होती है कि जो माताएं बहनें करवा चौथ का व्रत रखती हैं उस दिन जो करवा आपका लिया जाता है उस करवे को आप लोग जो है इस पूजन में इस्तेमाल करते हो और इसके बाद ही उस करवे का विसर्जन करते हो। तो आपके यहाँ जैसा होता है आप उस हिसाब से कीजिएगा, बाकी विधि जो है वो एक सी ही रहेगी। तो जिनके यहाँ करवा लिया जाता है वो अपने करवे के अंदर जल भरकर उस जगह पर रख दीजिएगा सुबह की पूजा में पाटे पर, और जिनके यहाँ करवा नहीं लिया जाता है तो वो अपना एक अलग से लोटा ले लीजिएगा, जो लोटा आपके पास हो वो लोटा के अंदर जल भरकर आप वहाँ पर रख दीजिएगा, ठीक है। क्योंकि इसी लोटे से हम लोग किसको अर्घ देने वाले हैं, तारों को अर्घ देने वाले हैं, ठीक है। तो इस बात का आप लोगों को ध्यान रखना है। उसके बाद में दोस्तों इसी लोटे को सामने रखकर आप लोगों को कथा भी सुननी होती है। जब आप लोग अहुई माता की अहोई अष्टमी की जो कथा है वो सुनते हो, उसके बाद में आप लोगों को अपने हाथ में दाने भी रखने होते हैं, मतलब जो गेहूं के दाने होते हैं, अक्षत के दाने होते हैं, कोई सात दाने आप लोगों को रखने होते हैं। उसके बाद ही आप लोगों को कथा सुनना होता है। जब कथा आपकी पूरी हो जाती है तो कथा पूरी होने के बाद जो आपने अपने हाथों में दाने रखे हुए होते हैं उसे आप इस लोटे के अंदर डाल देते हो। उसके बाद ही जो है फिर हम इस जल से मतलब तारों को अर्घ्य देते हैं, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों ये जो अहोई अष्टमी का जो व्रत है, इस व्रत में या इस पूजन में अगर आप लोग अपने बच्चों को बिठाएंगे तो और ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर आपके बच्चे आपके घर में ही रहते हैं, पास में ही हैं, तो आप जो भी सुबह की पूजन करेंगे, शाम की पूजन करेंगे या जितनी भी पूजन करेंगे अहोई अष्टमी की, उसमें जो है अपने बच्चों को अपने साथ में लेकर बैठें, ठीक है। इसी के साथ में दोस्तों आप लोगों को शाम के समय क्या पूजन करनी है, शाम के समय क्या पूजन कराना है, वो भी यहाँ पर आप लोग ध्यान से सुन लीजिए। उसके पहले दोस्तों सुबह जैसे ही आप लोग पूजन कर लेते हैं, सुबह पूजन करने के बाद दोस्तों आपको पूरे दिन कुछ नियमों का यहाँ पर पालन भी करना है। जैसे कि आप लोगों को अपने मुंह से अच्छे अच्छे शब्द ही बोलना है, कोई भी बुरे शब्द, किसी के दिल दुखाने वाले शब्द बिल्कुल नहीं बोलना है। इसके साथ में दोस्तों आप लोगों को पूरे दिन कोई भी धारदार चीज़ का प्रयोग नहीं करना है। आप सब्जी वगैरह बनाना चाहते हैं, कोई भी चीज़ बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, पर आप लोगों को चाकू से कोई चीज़ इस दिन नहीं काटनी है। व्रत का सम्मान करते हुए आप लोगों को इस दिन कुछ भी नहीं काटना है, ठीक है। आप अपने घर के किसी और सदस्य से बोल दीजिएगा, पर आपको इस दिन धारदार चीज़ों का प्रयोग नहीं करना है। कहीं की मिट्टी नहीं खोदना है, कोई सा पेड़ नहीं उखाड़ना है, कोई सा पेड़ नहीं लगाना है, ठीक है। इन चीज़ों का, इन नियमों का आपको ध्यान रखना है और दिन भर भगवान का नाम लेते हुए, अहुई माता का नाम लेते हुए आप लोगों को इस व्रत को जो है पूरा करना है, ठीक है। अब जैसे ही दोस्तों शाम का समय होता है तो हमने आपको शाम के समय के एक पूजा का शुभ मुहूर्त बताया, जो कि शाम पाँच बजकर पचास मिनट से लेकर शाम सात बजकर छः मिनट तक रहेगा। तो इस बीच में आप, आप लोगों को जो है शाम के समय की पूजन करनी है ना। अब शाम के समय की पूजन में आप लोग क्या करोगे, सबसे पहले तो भोग बनाओगे। सुबह भी आप लोग भोग बना सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। शाम के समय जो अहुई माता को जो भोग चढ़ाया जाता है उसमें मीठे पुए, मतलब पूड़ी वगैरह ये सारी चीज़ें बनाई जाती हैं। तो आपके यहाँ जो चीज़ें बनाई जाती हैं वो चीज़ें आप लोग जो है यहाँ पर बना लीजिएगा माता के भोग के लिए, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों अब आप लोगों को क्या करना है कि आपकी जो पूजन होगी शाम के समय की, इस पूजन में भी आप लोगों को अपनी कथा ज़रूर सुननी है। वैसे दोस्तों कथा आप लोग चाहो तो मोबाइल पे भी सुन सकते हो, और अगर आप लोग कथा के लिए कोई किताब वगैरह लेकर आए हुए हो या आपने कथा की जो फोटो होती है, अहुई माता की जो फोटो होती है उसमें कथा लिखी हुई है, तो आप वो की वो भी पढ़ सकते हो। आप अपने बच्चों से भी पढ़वा सकते हो और आप खुद भी पढ़ सकते हो और अपने इस व्रत को पूर्ण कर सकते हो, ठीक है। तो भाई आप लोगों को शाम के समय भी कथा सुननी है। कथा जब आप लोग सुनोगे तो अपने हाथ में सात चावल के दाने या तो गेहूं के दाने ज़रूर रखोगे, और जब आपकी जो कथा है वो पूर्ण हो जाती है, कथा आप लोग सुन लेते हो, उसके बाद में दोस्तों इन दानों को आप अपने उस जल के लोटे के अंदर रखोगे जो कि आपने पाटे पर रखा हुआ है, जिस लोटे से आप लोग जो है मतलब तारों को अर्घ देने वाले हो, है ना। इसी के साथ में दोस्तों यहाँ पर कुछ जगहों पर क्या किया जाता है कि दो लोटे रखे जाते हैं या दो करवे रखे जाते हैं ना। तो भाई आपके यहाँ जैसा होता है आप वैसे कीजिएगा, क्योंकि इसमें एक करवे का, एक करवे से तो आप मतलब तारों को अर्घ देते हो, पर एक जो करवा होता है वो दिवाली के दिन उसका पूरा जो कार्य होता है, पूजन होती है, वो उस दिन होती है, ठीक है। तो आपके यहाँ अगर एक करवा रखा जाता है तो एक रखिएगा, दो रखे जाते हैं तो दो रखिएगा। जैसी आपके यहाँ पूजन होती है वैसी आप लोग यहाँ पर कीजिएगा, ठीक है। इसी के साथ में दोस्तों अब जब शाम के समय या रात के समय आप लोगों के तारे निकलने का समय हो जाता है, तारे निकल आएंगे, उसके बाद में अब आपको तारों को अर्घ देना है। देखो तारों को आप अर्घ किससे दोगे, आपके जो मतलब जो आपने लोटा लिया हुआ है जिसके अंदर आप लोगों ने अपने कथा को सुने हुए जो दाने हैं वो डाले हुए हैं, उसी से आप लोगों को अर्घ देना है। अर्घ देने से पहले अगर हो सके तो दोस्तों आप लोगों को क्या करना है कि अपना जो करवा है उसके अंदर कोई मिश्री वगैरह या तो कोई बताशे वगैरह ज़रूर डालने हैं, कुछ फूल ज़रूर डालने हैं, उसके बाद ही मतलब तारों को जो है उससे अर्घ देना है। और अर्घ देते समय जब तारों को आप रात्रि के समय, शाम के समय अर्घ दोगे अपने व्रत को खोलने के लिए, तो ध्यान रखना कि वो जो जल के छींटे हैं अर्घ को देते समय वो आपके ऊपर नहीं आने चाहिए, आपके पैरों पर नहीं गिरने चाहिए। तो इस हिसाब से, इस हिसाब से अच्छी जगह पर आप लोगों को अर्घ देना है और उसकी छींटें आपके ऊपर ना है, इस हिसाब से आप लोगों को जो है उस जल से अर्घ देना है। तो जैसे ही आप लोग पूरे जल से अर्घ दे देते हो, उसके बाद में वहीं पर खड़े होकर संतानों के लिए मतलब प्रार्थना करना है, उनके सुखी जीवन के लिए प्रार्थना करना है, दीर्घायु के लिए प्रार्थना करना है। और अगर आप लोग संतान प्राप्ति के लिए वाला व्रत कर रहे हैं तो भाई संतान प्राप्ति में आप लोगों को संतान की प्राप्ति के लिए जो है इसके लिए प्रार्थना करना है अहुई माता से और तारों तारों के सामने खड़े होकर, ठीक है। तो ये सारी बातें आप लोगों को ध्यान रखना है। उसके बाद में दोस्तों हम आपको एक बात और बता दें कि अहोई माता की जो मतलब पूजा होती है अहोई अष्टमी के दिन, इस दिन चांदी की जो है यहाँ पर माला बनाई जाती है या चांदी के जो मोती होते हैं वो रखे जाते हैं। आपके घर में जितनी संतानें होती हैं उस हिसाब से ये मोती जो है हर साल रखे जाते हैं। तो भाई अगर आपके यहाँ जैसी चीज़ें होती हैं आप वैसी कीजिएगा, और अगर आप लोग मूली वगैरह का इस्तेमाल करते हो उस पूजन में तो आप वैसे कीजिएगा, आपकी जैसी क्षमता हो जैसी सामर्थ्यता हो आप वैसे कीजिएगा, ठीक है। तो भाई आप लोग क्या की क्या कर सकते हैं यहाँ पर कि अहोई अष्टमी के दिन जो है यहाँ पर जो आप जितने भी आपके घर में संतानें होती हैं, वैसे ये जो मतलब मोती रखे जाते हैं ये लड़कों के लिए ही रखे जाते हैं, जो पुत्र होते हैं आपके घर में उनके हिसाब से रखे जाते हैं। बाकी कई लोग जो है यहाँ पर पुत्री जिनके घर में होती हैं, लड़कियाँ होती हैं, वो लोग भी इस मोती को जो है उनके हिसाब से रखते हैं। तो घर में जितनी संतानें होती हैं उस हिसाब से जो है आप लोगों को अपनी माला में जो है चांदी के मोती लगाने चाहिए, ठीक है। और वो जो माला होती है दोस्तों वो आप अपने गले में पहनते हो। और ये जो माला होती है दोस्तों ये हम कब उतारते हैं, ये उतारते हैं हम लोग दिवाली के दिन सुबह सुबह पूजा करने के बाद में। अब इसके बाद में दोस्तों जिस तरीके से हम करवा चौथ के व्रत में अपनी पूजन को करने के बाद अपनी सास को या अपने घर के बड़ों को जो भी होते हैं भाई उनको वायना देते हैं, ठीक है। तो इस व्रत में भी आप लोगों को वायना देना होता है, जिस वायने में साड़ी सूट वगैरह या सोलह श्रृंगार की जो सामग्री होती है, फल फूल वगैरह रखकर दिए जाते हैं। तो भाई ये जो वायना है ये आप अपने घर की सास को दे सकते हैं या आपके घर में जो बड़े हों मतलब आपकी जिठानी वगैरह जो भी होती हैं भाई उनको भी आप ये वायना दे सकते हैं। और अगर आप घर से दूर रहते हैं तो फिर आपके घर के आसपास जो भी पंडित पंडिताइन रहते हैं तो पंडिताइन को जाकर आप इस वायने को दे सकते हैं। वायना देते समय जिसको भी आप वायना दे रहे हो तो भाई उन कुछ समय उनका आशीर्वाद ज़रूर ले ले लीजिएगा। और उसके बाद में आप लोगों को अपने बच्चों से भी यहाँ पर प्रार्थना करना है, मतलब आपको अपने बच्चों से भी बोलना है कि वो भी भगवान के सामने, अहुई माता के सामने बैठकर प्रार्थना करें अपने लिए, सबके लिए, ठीक है। और आपको तो अपने मतलब संतानों के लिए प्रार्थना करना ही करना है, उनके अच्छे भविष्य के लिए, उनकी हर मनोकामना को पूर्ण करने के लिए। तो इस हिसाब से दोस्तों इस तरीके से आप लोगों को अहोई अष्टमी का जो व्रत है ये पूरा करना है। बाकी दोस्तों आपके यहाँ जैसा भी व्रत रखा जाता है आपको वैसे ही करना है, आपको अलग से कोई भी यहाँ पर चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी दोस्तों अगर आपको इस अहोई अष्टमी के व्रत में कोई भी परेशानी आती है, पहली बार अगर आप लोग व्रत रख रहे हैं तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको सारी समस्याओं का जो जवाब है वो आपको मिल जाएगा। कोई भी समस्या आती है आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, जय भोले बाबा, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।